ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा कूटस्थो विजितेन्द्रियः युक्त इत्युच्यते योगी समलोष्टाश्म कांचनः। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है ये भगवद् गीता के छठे अध्याय का आठवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा अर्थात जानने और समझने से तृप्त व्यक्ति, कूटस्थो विजितेंद्रियः अर्थात स्थिर इंद्रियों पर विजयी, युक्त इत्युच्यते योगी अर्थात ऐसे युक्त व्यक्ति योगी कहलाता है, समलोष्टाश्म कांचनः अर्थात मिट्टी, कंकर और सोने को समान मानने वाला होता है। तो श्री कृष्ण यहाँ पर इस श्लोक में एक ऐसे व्यक्ति का वर्णन कर रहे हैं जिसने कि अपने मन पर विजय प्राप्त कर ली है, और इसको लेकर श्री कृष्ण यहाँ पर अर्जुन से कहते हैं कि ऐसा जो व्यक्ति होता है वह जानने और समझने से तृप्त होता है, वह एक स्थिर बुद्धि वाला व्यक्ति होता है और उसने अपने इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली होती है, और इस प्रकार के गुणों से युक्त व्यक्ति योगी कहलाता है और वह कंकर, पत्थर, मिट्टी या सोने सभी को समान दृष्टि से देखता है। अर्थात वह किसी ऐसी वस्तु जो कि बहुत ही मूल्यवान वस्तु है जैसे सोना, उसको भी उसी दृष्टि से देखता है जैसे वह किसी मूल्यहीन वस्तु जैसे कि कंकर, पत्थर या मिट्टी है उसको देखेगा। तो ऐसा जो व्यक्ति होता है वह सभी को समान दृष्टि से देखता है, और क्योंकि वह सभी को समान दृष्टि से देखता है इस कारण से उसके मन में उथल-पुथल नहीं होती, उसका जो मन होता है वह स्थिर रहता है और उसका उसकी इंद्रियों पर नियंत्रण होता है। और ऐसा जो व्यक्ति होता है वो केवल जानने और समझने में वास्तव में उसमें वह तृप्ति प्राप्त करता है, ना कि किसी वस्तु को प्राप्त करने में या किसी भी और सुख को वैसे प्राप्त करने में। उसे जानने और समझने में ही वो सुख मिल रहा होता है, जो कि कोई अन्य व्यक्ति जो होगा वो कुछ और वस्तुओं को प्राप्त करने में सुख अनुभव करता है। तो यदि आप देखें तो ऐसा व्यक्ति जो कि अभी अध्यात्म के मार्ग पर आगे नहीं बढ़ा है, उसका जो व्यवहार होता है वो कुछ ऐसा होता है कि यदि वह जीवन में कोई ऐसी वस्तु को प्राप्त करता है जो कि मूल्यवान हो या जो कि उसे उसे सुख प्रदान करती हो, तो ऐसी वस्तु को देख करके या प्राप्त करके वो व्यक्ति वास्तव में लालच में आ जाता है और उस वस्तु को और प्राप्त करना चाहता है। वहीं पर यदि वो व्यक्ति कुछ ऐसी वस्तु को प्राप्त करता है जो कि मूल्यहीन है या जो उसे कोई भी सुख प्रदान नहीं करती है, तो ऐसी वस्तु से वो दूर भागता है और या तो दुखी हो जाता है या उससे घृणा करके उससे दूर भागने लगता है। तो अब जीवन में हमको दोनों ही प्रकार की वस्तुएं मिलेंगी और यदि हम इस प्रकार से उनकी ओर लालच या घृणा या इस प्रकार का भाव रखेंगे तो हमारे जीवन में होता ही है कि हमारे जो भावनाएं होती हैं उनमें हम उतार चढ़ाव का अनुभव करेंगे और इस प्रकार का जो उतार चढ़ाव होता है वह वास्तव में जीवन को कष्टपूर्ण बना देता है और हम अपने इस जीवन को ही वास्तव में नरक बना देते हैं। वहीं पर जो ज्ञानी व्यक्ति होता है वह इस बात को समझता है कि ऐसी वस्तुएं जो हैं उनका वास्तव में कोई मूल्य नहीं है, क्योंकि जीवन में हम जो खोज रहे हैं वह वास्तव में पूर्णता है और पूर्णता ही हमारा मूल रूप है। और इसलिए ये जो बाहरी वस्तुएं होती हैं उनका ऐसे ज्ञानी व्यक्ति पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। वह इन सभी वस्तुओं को एक ही रूप में देखता है, उन सबको समान रूप से देखता है, चाहे वो मिट्टी हो चाहे वो सोना हो कुछ भी हो, उन सबको वो समान रूप से देखता है, क्योंकि उसे पता है कि ये केवल बाहरी वस्तुएं हैं, इनका मेरे जो मेरे जीवन पर वास्तविक रूप में यदि देखा जाए तो कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि मुझे जो चाहिए वो तो मेरे पास ही है। तो इसलिए ऐसा जो व्यक्ति होता है वो केवल जानने और समझने पर ध्यान केंद्रित करता है। जानने और समझने से ही उसे वास्तव में जो सुख हम ढूंढ रहे हैं वह प्राप्त होता जाता है, क्योंकि जानने और समझने से ही हम वास्तव में अपने मूल स्वरूप को समझते हैं और जानते हैं कि पूर्णता तो वास्तव में हम ही हैं। तो इस प्रकार से जो व्यक्ति अपने मन पर नियंत्रण प्राप्त कर लेता है वह बाहरी इंद्रियों से प्रभावित नहीं होता, वह अपने भीतर ही वास्तव में संतुष्ट हो जाता है और इसलिए वो बाहरी सभी वस्तुओं को समान रूप से देखता है। तो यही बात है जो कि यहाँ पर श्री कृष्ण ने अर्जुन को बताई। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए, वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q and A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।